हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग क्लास सेवन का चैप्टर नंबर इलेवन पढ़ेंगे। इसमें दिया गया है transportation in animals and plants के बारे में। ये जो चैप्टर है ना, मुख्य रूप से हमारे बॉडी में फूड मटेरियल्स का और वेस्ट प्रोडक्ट्स का कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, साथ ही साथ और भी केमिकल्स का कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम हमारे बॉडी में कैसा है, ब्लड्स के बारे में, और साथ ही साथ हम लोग एक्सक्रीशन इन animals के बारे में पढ़ेंगे और ट्रांसपोर्ट in plants के बारे में पढ़ेंगे। चलो अब हम लोग करते हैं, एक एक लाइन करके पढ़ना शुरू करते हैं। देखो इसमें कैसे समझाया गया है। You have learned earlier that all organisms need food, water and oxygen for survival. आप लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि जितने भी जीव हमारे धरती पे है ना, उनको सर्वाइव करने के लिए फूड, वाटर और ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। अब देखो क्या है, जो भोजन है अगर हम उसको ना खाएं फिर भी कुछ दिनों तक जिंदा रह सकते हैं। अगर हम लोग पानी ना पिएं, मतलब अगर हम लोग वाटर ड्रिंक ना करें, तब भी हम लोग कुछ दिनों तक जिंदा रह सकते हैं। लेकिन अगर हम लोगों को ऑक्सीजन ना मिले, जैसे अगर आपके नाक और मुंह को बंद कर दिया जाए तो आप कुछ ही देर में क्या हो जाएंगे, सफोकेटेड महसूस करने लगेंगे और तड़पना शुरू कर देंगे। आगे देखो कहता है they need to transport all these to various parts of their body. अभी जो जि-, जितनी चीज़ों के बारे में अभी हम लोग पढ़े, किसके बारे में, फूड के बारे में, वाटर के बारे में, ऑक्सीजन के बारे में, इन सारे चीज़ों को हमारे बॉडी के अलग-अलग भागों पे क्या करना पड़ता है, पहुंचाना पड़ता है। Further animals need to transport waste to part from where they can be removed. और इन सारे चीज़ों के साथ साथ भोजन वगैरह करने के बाद हम लोगों के बॉडी में या फिर सेल में क्या होता है, अलग-अलग तरह के केमिकल्स बनते रहते हैं जो हमारे बॉडी के लिए हानिकारक होते हैं। उनको क्या करना पड़ता है, शरीर से बाहर भी रिमूव करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। तो इन सारी चीज़ों के लिए क्या है, हमारे शरीर में एक तरह का ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है जो क्या करता है, फूड वगैरह जितने भी नेसेसरी चीज़ हैं उनको बॉडी के डिफरेंट भाग में वह पहुंचाता है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, और जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स मिलते हैं उनको क्या करता है, वहां से रिमूव करता है। और ये सब किसके द्वारा होता है, this all function is performed with the help of circulatory system. ये सारा चीज किसके द्वारा किया जाता है, circulatory system के द्वारा किया जाता है। अब जो चैप्टर शुरू होने वाला है, इस चैप्टर में हम लोग इसी circulatory system के द्वारा कैसे ट्रांसपोर्ट होता है सब्सटेंसेस का, उसके बारे में पढ़ेंगे, animals और plants दोनों में। और ये बात समझ में यहाँ तक मेरे प्यारे बच्चों। चलो अब हम लोग क्या करते हैं, दूसरा हेडिंग लेते हैं, दैट इज circulatory system. किसके बारे में पढ़ेंगे अब हम लोग, circulatory system के बारे में। सबसे पहला जो इसका हेडिंग स्टार्ट होता है, ब्लड से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं circulatory system के बारे में। What happens when you get a cut on your body? जब आपके शरीर पे कहीं पे कट लगता है तो क्या होता है? देखो जब हम लोगों के बॉडी पे कहीं भी कट लगता है ना, इंजुरी हो जाती है, तो उसमें हम लोगों के शरीर से क्या होने लगता है, ब्लड फ्लो होने लगता है, मतलब ब्लड जो है फ्लोज आउट होने लगते हैं, मतलब वो बाहर निकलने लगते हैं। बट व्हाट इज ब्लड, अब आगे प्रश्न पूछा गया आप लोगों से कि ये ब्लड क्या होता है, तो इसमें आंसर बताया गया है कि blood is the fluid which flows in blood vessels. It transports substances like digested food from the small intestine to other part of the body. It carries oxygen from the lungs to the cells of the body. It also transports wastes for removal from the body. तो यहाँ से यहाँ तक आप लोगों को फंक्शन ऑफ ब्लड लिख लेना है। देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है, व्हाट इज ब्लड, ठीक है। इसका जो था ना, यहाँ से मेरे प्यारे बच्चों क्या है आंसर है। जब आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जाए, इसीलिए मैं पहले क्या किया, पहले पढ़ दिया सारे को, ठीक है, ताकि आपको सब एक तरफ से समझ में आ जाए कहाँ से कहाँ तक। अब मैं एक एक करके आप लोगों को इसके बारे में समझाता हूँ। कहता है blood is a fluid. Blood क्या होता है, फ्लूइड होता है, मतलब तरल पदार्थ होता है ना, पानी की तरह होता है, लेकिन वो क्या है, थोड़ा सा पानी की तरह एकदम पतला नहीं होता है, थोड़ा चिपचिपा विस्कस होता है। आगे कहता है blood is a fluid which flows in blood vessels. और ये किस चीज में बहता है, जो हमारे बॉडी में कैपिलरीज हैं, पतले पतले क्या है, नस हैं, उनमें क्या होता है, ये बहता है, blood vessels में ये बहता है। आगे कहता है it transport substances like digested food. अब ये किसका किसका ट्रांसपोर्ट का काम करता है, डाइजेस्टेड फूड, फूड का, मतलब जो भोजन हम लोगों के बॉडी में पच गया है उसको क्या करता है, एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है। From the small intestine to other part of the body, मतलब हमारी जो छोटी आंत है वहां से फूड को क्या करता है, आफ्टर एब्जॉर्प्शन वहां से गैदर करके और बॉडी में अलग-अलग जगह पे पहुंचाता है। It carries oxygen from the lungs to the cells of the body. और ये क्या करता है, ऑक्सीजन को कैरी करके हमारे लंग से और बॉडी के अलग-अलग पार्ट जगह पे क्या करता है, ऑक्सीजन को पहुंचाता है। It also transports waste for removal from the body. और जो हमारे डिफरेंट सेल्स में अलग-अलग प्रकार के वेस्ट मटेरियल्स बनते हैं उनको भी बॉडी में ये क्या करता है, अलग-अलग जगह पे पहुंचाने का काम करता है। यहां तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे देखो, how does the blood carry various substances. एक नया क्वेश्चन पूछा गया है कि जो ब्लड होता है अलग-अलग सब्सटेंस को एक जगह से दूसरे जगह कैसे पहुंचाता है कैरी करके। तो इसका अभी थोड़ा सा आंसर क्या है, लंबा है, इसको अभी हम लोग डिटेल में समझेंगे। Blood is composed of a fluid. ये ब्लड जो है ना, ब्लड एक खास प्रकार के फ्लूइड का बना होता है जिसको हम लोग कहते हैं प्लाज्मा। उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, प्लाज्मा के नाम से जानते हैं। इन विच, और ये जो प्लाज्मा है ना, इसमें अलग-अलग तरह के सेल क्या होते हैं, सस्पेंडेड होते हैं। Different types of cells are suspended in this plasma, जिनके बारे में अभी हम लोग समझेंगे। Why is the colour of blood red, इसका आंसर भी अभी हम लोग आगे लेंगे मेरे प्यारे बच्चों। इसको समझने से पहले थोड़ा सा देखो, एक फिगर यहाँ पे दिखाया गया है, ये आप लोगों को फिगर दिख रहा होगा, circulatory system का ये फिगर बना हुआ है, ठीक है। इसमें क्या है, arteries are shown in red colour and veins in blue. यहाँ पे देखो तीन चीज ही दिखाया गया है। पहला तुम लोगों को चेस्ट में, जो हम लोगों का चेस्ट वाला पार्ट है, यहाँ पे आपको फिस्ट शेप्ड, मतलब हमारे मुट्ठी के आकार का एक हार्ट दिखाया गया है।
और यहाँ से आपको कुछ आर्टरीज निकलते दिख रहे होंगे। आर्टरीज को रेड कलर से दिखाया गया है क्योंकि इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, मतलब वो ऐसा खून जिसमें ऑक्सीजन हो। और आपको क्या दिखाया गया है, ब्लैक कलर में आप लोगों को वेंस दिखाए गए हैं जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, मतलब उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्यादा है, ऑक्सीजन की मात्रा क्या है, कम है। यहां तक आप लोगों को बात समझ में आ गई। चलो अब उसी को हम लोग क्या करते हैं, जो पढ़ रहे थे उसको आगे समझते हैं। अब जो हम लोगों के पास प्लाज्मा है जिसमें अलग-अलग तरह के क्या है, सेल्स सस्पेंडेड हैं, उनके बारे में अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा समझने का कोशिश करते हैं कि इसमें क्या बताया गया है ना मेरे प्यारे बच्चों। चलो देखो, कहता है one type of the cell are the red blood cells. इसमें जो पहला प्रकार का सेल घुला हुआ है that is red blood cell घुला हुआ है। इसको हम लोग आरबीसी से भी डिनोट करते हैं, RBC red blood cells which contains a red pigment. और ये जो आरबीसी है ना, आरबीसी के भीतर एक रेड कलर का पिगमेंट होता है। कैसा पिगमेंट होता है? रेड कलर का, जिसको हम लोग हीमोग्लोबिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हीमोग्लोबिन के नाम से इसको जाना जाता है, जो इसके भीतर रेड पिगमेंट होता है। और यही जो हीमोग्लोबिन है ना, ये क्या करता है, इसी के कारण पहले तो ब्लड का कलर रेड होता है, जिसके बारे में अभी नीचे दिया गया है, लेकिन मैं पहले ही बता देता हूँ। कहता है कि haemoglobin binds with oxygen and transport it to all the parts of the body. देखो हीमोग्लोबिन जो होता है ना, जो हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं इनहेलेशन के दौरान, तो जो हम लोगों के लंग में जो ऑक्सीजन जाता है उस ऑक्सीजन के साथ यही हीमोग्लोबिन क्या होता है, बंध जाता है आपस में बंध करके, और क्या करता है, उस ऑक्सीजन को शरीर के अलग जगह पे क्या करता है, ट्रांसपोर्ट का काम करता है। यहां तक बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रही होगी। All the parts of the body and ultimately to all the cells. और लास्ट में यह एक एक कोशिका तक उस ऑक्सीजन को क्या करता है, पहुंचा देता है। यहां तक समझ में आ रहा है। It will be difficult to provide oxygen efficiently to all the cells of the body without haemoglobin. अगर हीमोग्लोबिन हम लोगों के खून में न रहे तो ये जो ऑक्सीजन है उसको इफिशियंसी के साथ, मतलब इतने आसानी से सहूलियत के साथ सभी कोशिकाओं तक पहुंचाना संभव नहीं हो पाएगा। The presence of haemoglobin makes blood appear red. ये जो हीमोग्लोबिन है इसी की उपस्थिति के कारण हम लोगों के खून का रंग कैसा दिखता है, हम लोगों के खून का रंग दिखता है लाल। यहां तक समझ में आ गया प्यारे बच्चों। चलो आगे देखो, the blood also has white blood cells. एक तो पहला सेल हम लोग पढ़ लिए, that is red blood cell. दूसरा इसमें क्या होता है भाई, second one is white blood cell. इसमें दूसरा व्हाइट ब्लड सेल्स भी होते हैं जिसका शॉर्ट फॉर्म है WBC, which fights against germs that may enter our body. इसका क्या होता है काम व्हाइट ब्लड सेल्स का? व्हाइट ब्लड सेल्स जो है ये जर्म के साथ लड़ते हैं, फाइट करते हैं और हमारे बॉडी को क्या करते हैं, बीमार होने से बचाते हैं। आगे देखो बताया गया है, Boojho fell down while playing a game and his knee got injured. जो बूझो है गेम खेलते समय एक बार गिर गया और उसका जो घुटना है वो किसी तरह से छिल गया या कट गया थोड़ा सा। Blood was coming out from the cut, और जहां पे उसका घुटना कटा था वहां से थोड़ा खून निकलने लगा। After some time he noticed that bleeding had stopped and a dark red clot has plugged The cut. अब कुछ समय के बाद ऐसा अनुभव किया कि उसका जो जहाँ से कट लगा था वहाँ से blood निकलना बंद हो जाता है और उसके ऊपर में डार्क रेड कलर का क्या होता है, कुछ थक्का की तरह जम गया है। Boojho was puzzled about this, और बूझो इसको देख करके क्या होता है, आश्चर्यचकित हो जाता है। आप लोग भी जब छोटे होंगे और आप लोगों का खून निकलता होगा, उसके ऊपर थक्का जैसा जम जाता होगा, तो आप लोग भी उसको देख करके थोड़ा सा आश्चर्यचकित रह जाते होंगे। The clot is formed. अभी जो क्लॉट फॉर्म हो रहा है ये क्यों फॉर्म हो रहा है? कहता है कि the clot is formed because of the presence of another type of the cell. ये एक दूसरे प्रकार के सेल के प्रेजेंस के कारण क्लॉटिंग हो रही है और उस सेल को हम लोग क्या कहते हैं, प्लेटलेट्स बोलते हैं। तो ये थर्ड टाइप है। तो प्लाज्मा के भीतर तीन तरह के मुख्य रूप से सेल सस्पेंडेड रहते हैं। पहले को हम लोग बोलते हैं आरबीसी, मतलब रेड ब्लड सेल, दूसरे को बोलते हैं डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल, और तीसरा होता है प्लेटलेट्स। तीनों का काम भी हम आप लोगों को समझा चुके हैं। जो आरबीसी है वो क्या करता है, उसमें हीमोग्लोबिन होता है और वह ऑक्सीजन को एक जगह से लेकर के दूसरे जगह तक बॉडी में पहुंचाता है। दूसरा हमारे पास है डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल्स, वो क्या करता है, जर्म से फाइट करने में हमारे बॉडी को मदद करता है। और तीसरा हमारे पास है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स क्या करते हैं, blood के क्लॉटिंग में मदद करते हैं। तो यही तीन तरह के सेल हमारे मुख्य रूप से बॉडी में, बॉडी में खून में पाए जाते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलो आगे देखते हैं क्या बताया गया है। आगे बताया गया है blood vessels के बारे में। अब जो ये blood है, आखिर ये हमारे बॉडी में दौड़ता किस चीज़ में, किस माध्यम में दौड़ता है, तो इसके बारे में बताया गया है। There are different types of blood vessels in the body. Pipe की तरह की संरचना हमारे पूरे बॉडी में होती है, ठीक है। वो जो पाइप है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, blood vessels के नाम से जानते हैं। कहता है there are different types of blood vessels in the body, और हम लोगों के शरीर में अलग अलग तरह के blood vessels होते हैं। You know that during inhalation of fresh supply of oxygen fills the lung. आपको पता है कि जब हम लोग श्वास लेते हैं तो श्वास में क्या होता है, ऑक्सीजन रिच एयर हम लोगों के लंग में जाता है और लंग में भर जाता है। Oxygen had has to be transported to the rest of the body, और वो जो ऑक्सीजन है उसको हम लोगों के पूरे बॉडी में क्या होना रहता है, पहुंचाया जाना रहता है। Also the blood picks up the waste materials including the carbon dioxide from the cell. और क्या होता है, आफ्टर रिस्पिरेशन जो हमारे सेल में जो वेस्ट प्रोडक्ट बनता है that is carbon dioxide, उसको क्या करना रहता है, हमारे अलग-अलग बॉडी पार्ट से कलेक्ट करके और उसको क्या करना रहता है, हम लोगों के लंग में लाया जाता है। This blood has to go back to the heart for the transport to the lung for removal of the carbon dioxide. और heart से होते हुए क्या होता है, लंग में लाया जाता है ताकि वो जो कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट के रूप में है उसको शरीर से बाहर निकाला जा सके। यहाँ तक आप लोग बात समझ रहे हैं। आप लोग इसके बारे में चैप्टर 10 में पढ़ चुके हैं। So two types of blood vessels, इसी के कारण एक तो पहला ऑक्सीजन रिच blood जो है उसको पूरे बॉडी में ले जाएगा, और दूसरा जो टाइप है वो डीऑक्सीजनेटेड, मतलब जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्यादा होगी उसको क्या लाएगा, heart से होते हुए लंग में लाएगा। इसलिए हमारे बॉडी में कितने तरह के, दो तरह के क्या होते हैं, blood vessels होते हैं। पहले को हम लोग बोलते हैं आर्टरीज, पहले को क्या बोलते हैं, आर्टरीज बोलते हैं, और जो दूसरा है उसको हम लोग वेन्स के नाम से जानते हैं।
और ये बात यहाँ तक समझ में आगे देखो, arteries carry oxygen rich blood from the heart to all part of the body. इस बात को हमेशा ध्यान में रखेंगे मेरे प्यारे बच्चों कि जो आर्टरी होता है ना वो ऑक्सीजन रिच ब्लड को हमारे हार्ट से लेकर के और बॉडी के अलग-अलग पार्ट में क्या करते हैं, पहुंचाते हैं। Okay students, since the blood flows is rapid and at a high pressure, देखो जो ब्लड है ना हमारे बॉडी में क्या होता है, बहुत तेजी से मूव करता है, एक जगह से दूसरे जगह पे जाता है और उसका जो प्रेशर भी होता है बहुत हाई होता है। The arteries have thick elastic walls, इसलिए जो आर्टरीज होते हैं उनका जो वाल होता है ना वो क्या होता है, थिक होता है, मतलब थोड़ा मोटा होता है और साथ ही साथ इलास्टिक होता है, मतलब उस पर थोड़ा दबाव भी पड़े तो क्या हो जाता है, फैल करके अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। Let us perform an activity to study the flow of the bloods through arteries. चलो अब हम लोग एक एक्टिविटी के थ्रू समझते हैं कि आर्टरी में ब्लड जो है एक जगह से दूसरे जगह कैसे बह के जाता है, गुजर के जाता है। Place the middle and index finger of your right hand on the inner side of your left wrist. कहता है इस तरह से, देखो ये मेरा लेफ्ट वाला रिस्ट है और ये मेरा राइट हैंड है, तो इस क्या करना है, इनर साइड पे, मतलब यहाँ पे अपने ऐसे करना है, इस तरह से पकड़ना है तुमको, ठीक है। Can you feel some throbbing movement, क्या तुमको कुछ धक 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 इस तरह का आवाज सुनाई देता है? Why do you think here is throbbing, आखिर इस तरह का जो आवाज आ रहा है थोड़ा थोड़ा फुदफुदाने टाइप का, this throbbing is called the pulse. इस थ्रॉबिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, this throbbing is called pulse ना मेरे प्यारे बच्चों। And it is due to the blood following in the arteries. और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि आर्टरी में क्या हो रहा है, ब्लड फ्लो कर रहा है। Count the numbers of the pulses beat in 1 minute. अब आपको क्या करता है, जो ये नंबर ऑफ पल्स है पर मिनट में जो बीटिंग इसकी हो रही है, इसको आपको काउंट करना है स्टॉप वॉच के सहायता से। How many pulse beats could you count, आप एक मिनट में कितना प-, पल्स काउंट करते हैं। The number of beats per minute is called the pulse rate. एक मिनट में तुम्हारा ये जो थ्रॉबिंग साउंड है जितना बार आता है उसको किस नाम से हम लोग जानते हैं, that is known by the name of pulse rate, और उसी को हम लोग बोलते हैं पल्स रेट मेरे प्यारे बच्चों। The number of the beats per minute is called the pulse rate ना। अ रेस्टिंग पर्सन, जो व्यक्ति आराम कर रहा है, शांति से है, usually has a pulse rate between 72 and 80 beats per minute. तो उसका जो पल्स रेट होता है वो 72 से 80 बीट्स पर मिनट होता है, मतलब 72 से लेके 80 बार तक उसका क्या हो सकता है, पल्स रेट आएगा एक मिनट में। Find other places in your body where you can feel the pulse. आप अलग-अलग जगह पे बॉडी का इस पल्स को फील कर सकते हैं। मैं तो अपने कान में फील करता हूँ, कभी कभी यहाँ पे मेरा दुख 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 ऐसे आवाज आते रहता है। आप लोगों के भी कहीं पे बॉडी में कभी कभी आप कीजिएगा अनुभव, कहीं पे क्या होता होगा, इस तरह का थ्रॉबिंग साउंड आता होगा। Record your own pulse beats per minute and those of your classmates. आप अपना पल्स बीट तो क्या करेंगे, मेजर करेंगे, साथ ही साथ आप अपने क्लासमेट्स का भी पल्स बीट क्या कर सकते हैं, पल्स रेट मेजर कर सकते हैं। Insert the values you obtain in table 11.1 and compare them. और क्या करना है, जो भी रेट आता है आप क्या करेंगे, उसको एक जगह लिस्ट में बना लेंगे, या फिर 11.1 में आपका क्या दिया हुआ है इसको आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको मेंशन कर सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पल्स रेट, आप नेम लिख देंगे अपने दोस्त का जिसका पल्स रेट लेंगे और पल्स पर मिनट उसको क्या करेंगे यहाँ पे अपने ऑब्जर्वेशन को रिकॉर्ड करेंगे। अब हम लोग चलो, now we have studied about artery, we are going to study about veins. अब हम लोग क्या करेंगे, वेन्स के बारे में पढ़ेंगे। Veins are the vessels which carry carbon dioxide rich blood from all parts of the body back to the heart. देखो हमारे बॉडी में अब क्या हुआ, पहला नंबर ऑक्सीजनेटेड blood, blood पहुंच गया। अब वहां पे क्या होता है, आफ्टर रिस्पिरेशन, ठीक है, जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है सेल में उसको कैरी करके फिर से हार्ट तक लाना होता है, और वो जो कैरी करके हार्ट तक लाता है उस वेसल्स को हम लोग बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं वेन्स। उसको क्या बोलते हैं, वेन्स बोलते हैं। Of the body back to the heart, the veins have thin walls. और ये जो वेन्स होते हैं ना, इस पे दबाव ब्लड का थोड़ा कम होता है, इसलिए इसके जो वाल मतलब इसके जो दीवार बने होते हैं ना अंदर वाले, वो क्या होते हैं, थोड़ा, अ, ये कम मतलब थिक होते हैं, यानी थिन होते हैं, पतले होते हैं ना। There are valves present in veins. जो वेन्स हैं उनमें क्या होते हैं, वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं, which allows blood to flow only towards the heart. वो क्या करते हैं, ह-, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको सिर्फ किधर बहने देते हैं, हार्ट के तरफ ही बहने देते हैं ना। क्लियर है यहाँ तक? देखो एक यहाँ पे फिगर तुमको बहुत अच्छे से समझाया गया है, ठीक है, इसको याद रखना। अभी मैं एक ट्रिक बताता हूँ, इस ट्रिक से तुम लोग याद रखोगे तो तुम लोगों को बहुत अच्छे से जीवन भर याद रहेगा। थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा कलर दूसरा ले लेता हूँ ताकि तुम लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। देखो ये तुम्हारा लंग है, हम लोगों का चेस्ट होता है ना, और लंग से देखो दो ऐसे निकल रहा है, ठीक है, दो वेसल्स हैं, और ये पूरे बॉडी में ये दोनों जा रहे हैं। अब देखो मान लो हम लोग लेफ्ट या राइट, मैं ऐसे खड़ा हूं तो इधर दिख रहा होगा मेरा लेफ्ट है, इधर मेरा राइट है, तो इसी तरह से मान लो इधर से तुम चलना शुरू करते हो लेफ्ट साइड से, ठीक है, तो क्या करना है, इधर से आओगे और ऐसे करके एट जैसा ऐसे मुड़ जाना है, और एट बनाते हुए ऐसा निकलता है। एट तो हम लोग ऐसे ही लिखते हैं ना जी, कहीं से भी एट शुरू करते हैं तो ऐसे जाता है, होता है। अब देखो हमेशा दिमाग में, हमेशा ध्यान में रखना, हमेशा ध्यान में रखना, क्या हमेशा दि-, दिमाग में रखना है या ध्यान में रखना है कि जो भी चीज ब्लड को, यानी दो वेसल है हमारे पास, एक है आर्टरी और दूसरा है वेन। अब इसमें देखो कुछ क्या करता है, इस, इस दोनों में से एक ठो हार्ट से दूसरे जगह ब्लड को लेके जा रहा है और एक ठो दूसरे जगह से हार्ट में ब्लड को पहुंचा रहा है। अभी मैं ध्यान से देखना, अभी मैं समझा रहा हूं तब तुम लोगों को अच्छे से समझ में आ पाएगा। एक मिनट रुको, फिक्स कर लेने दो, पहले पहले मिटा लेता हूं उसके बाद समझाता हूं ना। ये चलो देखो मिट गया अच्छे तरह से। अब देखना ध्यान से मैं क्या बताना चाह रहा हूं तुम लोगों को। थोड़ा और बड़ा कर ले क्या, थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं ताकि तुम लोगों को अच्छे से दिख सके। यहाँ तक दिख रहा होगा बच्चों, अच्छे से दिख रहा है? चलो अब देखो क्या बताना चाह रहे हैं हम तुम लोगों को। यहाँ देखो तो heart से निकल रहा है कौन सा, आर्टरी निकल रहा है ना, और बॉडी में जा रहा है। ये निकल करके कहाँ जा रहा है, बॉडी में। ये नीचे, नीचे जो है ना, नीचे वाले को तुम बॉडी बोलो, क्या बोलो, बॉडी। ये बॉडी में जा रहा है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये heart से निकल करके आर्टरी कहाँ जा रहा है, बॉडी में। अभी ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड blood नहीं समझता, नहीं कंफ्यूजन हो जाएगा। मैं भी कंफ्यूज था पहले, ठीक है, तो सब लोग कंफ्यूज होते हैं। जब मैं बच्चा था तो मेरे को भी कंफ्यूजन होती थी आप लोगों की तरह। देखिए क्या कहता है, heart से जो निकलता है vessel that is called artery, जो blood को बॉडी में ले जाता है। अब देखिए यहां भी देखिए, heart से ऊपर साइड भी एक ठो निकल रहा है वेसल, heart से ऊपर साइड भी निकल रहा है और heart से नीचे साइड भी निकल के जा रहा है। तो जो heart से वेसल निकलता है और बॉडी की तरफ जाता है, चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, उसको हम लोग क्या कहते हैं, आर्टरी बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, आर्टरी। क्लियर है? अब देखो, अब दूसरा टाइप है आर्टरी, तो समझ में आ गया कि heart से जो बॉडी में लेकर के जाएगा किसको, blood को, उसको हम लोग बोलेंगे आर्टरी। और बॉडी से, अब देखो पूरे बॉडी से क्या होता है, blood को कैरी करके पूरे बॉडी से, एक मिनट में इसका थोड़ा सा कलर चेंज करके आपको बताता हूं। अब क्या होता है कि पूरे बॉडी से blood को कलेक्ट करके जो heart में ला रहा है, कहां से, बॉडी से। अब देखो इधर बॉडी से कलेक्ट करके यहाँ heart में लाया, अब इधर लंग से भी कलेक्ट करके heart में लाया। तो जो बॉडी से या फिर लंग से कलेक्ट करके heart में blood को लाएगा उसको हम लोग नाम देते हैं वेन। अब क्लियर है, वेन नाम देते हैं। आर्टरी heart से बॉडी में ले जाएगा और जो वेन है वो बॉडी से कलेक्ट करके कहाँ लाएगा, heart में लाएगा। ये दो नाम याद रखोगे तो हमेशा ध्यान में रहेगा। अब देखना क्या होता है, ये हमेशा एट के आकृति में घूम जाता है ऐसे जाकर के। मतलब अगर इधर वेन है, इधर इधर वेन लिखा हुआ है पहले, तो इधर वेन होगा, मतलब जस्ट अपोजिट साइड पे। और यहाँ पे आर्टरी है तो इधर क्या होगा, आर्टरी होगा। तो इधर है हमारा पल्मोनरी, एक वर्ड तुमको याद रखना है पल्मोनरी। तो ऊपर में एक तरफ हो जाएगा पल, इधर आर्टरी है तो इधर पल्मोनरी आर्टरी कर देना जस्ट अपोजिट वाले में ऊपर में, और इधर वेन है तो ऊपर में इधर साइड वाले में पल्मोनरी वेन कर देना। तो इस तरह से पूरा फिगर तुमको एक बार में याद हो जाएगा। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर दो बात आप याद रखेंगे तो आप लोगों को फिर इस फिगर को याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखो पहला क्या है, जो heart से blood को बाहर लेकर के जाता है ना, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं आर्टरी। जैसे देखो यहाँ heart से आर्टरी बाहर निकल के आ रहा है, यहाँ भी heart से आर्टरी बाहर लेकर के जा रहा है blood को। अब कहता है कि जो बाहर से, बाहर से मतलब heart में blood को लेकर के आता है उसको हम लोग बोलते हैं वेन। जैसे देखो यहाँ लंग से blood को वेन लेकर के, पल्मोनरी वेन लेकर के heart में आया, और इधर बॉडी से जो है डीऑक्सीजनेटेड blood को वेन लेकर के कहाँ गया, heart में। तो यही दो बात अगर याद रखोगे तो इसमें आपको समझने में कहीं कोई परेशानी नहीं होगी और फिगर आप लोगों को हमेशा याद रहेगा। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, अब आप लोग क्या पढ़ेंगे, अब आप लोग पढ़ेंगे heart बीट्स के बारे में। हम लोग पल्स के बारे में पहले ही समझ चुके हैं, अब हम लोग समझेंगे कि heartbeat क्या होता है। कहता है कि the walls of the chambers of the heart are made up of muscles. देखो जो heart का जो चैम्बर है ना, फोर चैम्बर मैंने अभी आपको समझाया, ठीक है।
ये जो फोर चैम्बर्स है ना, इनके जो वाल होते हैं, मतलब जो दीवार बने होते हैं, किस चीज़ के बने होते हैं? मसल्स के बने होते हैं। किसके? मसल्स के ना। इस बात को आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखना है कि हार्ट के जो चैम्बर्स हैं उनके वॉल मसल्स के बने होते हैं। These muscles contract and relax rhythmically. ये जो मसल्स है ना, जैसे हम लोगों के देखो बाँ है ना यहाँ पे, यहाँ पे तो ये देखते हो यहाँ का मसल को ऐसे ऐसे करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है ना। ठीक इसी तरह से हम लोगों के हार्ट का जो मसल है ये भी क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते रहता है रिदमिकली, मतलब एक खास समय अंतराल पे। This rhythmic contraction followed by its relaxation constitute a heart beat. और यही जो रिदमिक कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है ये क्या बनाता है, heartbeat का निर्माण करता है। Remember that heart beats continue every moment of our life. और ये जो heartbeat है ना, ये हमारे पूरे जीवन प्रत्येक जगह पे ये क्या होते रहता है, धड़कते रहता है, एक एक सेकेंड में ये धड़कते रहता है जब तक हम लोगों की मृत्यु नहीं हो जाती। If you place your hand on the left side of your chest, जब आप अपने छाती के बाएं साइड में अपने क्या रखते हैं, हैंड को रखते हैं चेस्ट पे, you can feel your heart beat, तब आप अपने heartbeat को अनुभव कर सकते हैं। कहता है कि the doctor feels your heart beats with the help of an instrument. जो डॉक्टर्स होते हैं आपके heartbeat को एक इंस्ट्रूमेंट की सहायता से फील करते हैं और उस इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है स्टेथोस्कोप। उसको क्या बोला जाता है, स्टेथोस्कोप के नाम से जाना जाता है ना। चलो देखो आगे क्या कहता है कि a doctor uses the stethoscope as a device to amplify the sound of the heart. जो ये स्टेथोस्कोप आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा, ये क्या करता है कि जो हम लोगों का heartbeat का जो साउंड है ना, उसको क्या करता है, थोड़ा सा बढ़ा देता है। क्लियर है यहाँ तक? It consist of a chest piece. अब इसमें देखो क्या क्या होता है। पहला होता है चेस्ट पीस, आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे चेस्ट पीस है, जो नीचे वाला गोला वाला लगा होता है उसको हम लोग बोलते हैं chest piece. That carries a sensitive diaphragm, ठीक है, और उसके भीतर में एक डायाफ्राम जैसा लगा रहता है सेंसिटिव, जो हम लोगों के चेस्ट पे रखा जाता है, जो डॉक्टर चेस्ट पे ऐसे रखते हैं या फिर पीठ पे सटाते हैं, उसमें क्या होता है, सेंसिटिव डायाफ्राम बना होता है। आगे कहता है टू ईयर पीसेस, और दो ठो देखते हो ना कान में लगाने के लिए इसमें लगा रहता है आला, जिसको हम लोग बोलते हैं, कान में लगाता है डॉक्टर लोग। तो two ear pieces and a tube joining the parts, और एक ट्यूब पाइप जो होता है वो दोनों को, चेस्ट पीस को और ईयर पीस को क्या करता है, आपस में जोड़ता है। Doctors can get clues about the condition of your heart. जो डॉक्टर्स होते हैं ना, आपके हार्ट के कंडीशन के बारे में इसके माध्यम से क्या करते हैं, पता लगा लेते हैं। Let us construct a model of stethoscope with the materials that are available around us. हम लोगों के घर में कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिनका उपयोग करके हम लोग स्टेथोस्कोप का निर्माण कर सकते हैं। ये एक्टिविटी 11.2 में हम लोग एक स्टेथोस्कोप बना करके देखेंगे। अभी कहते हैं take a small funnel of six seven centimetre in diameter. आपके घर में जो कीप होता है ना, जिससे तेल वगैरह हम लोग निकालते हैं, उस कीप को आपको ले लेना है।
Fix a rubber tube 50 centimetre long tightly on the stem of the funnel. और उसका जो पीछे वाला है ना, जो चौड़ा वाला भाग है मुंह, उस पर हम लोग क्या करते हैं, जो बैलून हम लोग के घर में आता है ना, उस बैलून को पीछे लगा करके उसको स्ट्रेच करके उसको धागा से या फिर रबर बैंड के सहायता से उसको हम लोग बांध लेते हैं। रबर बैंड सीट। आगे कहता है on the mouth of the funnel and fix it tightly with the rubber stand. और उसमें एक पाइप हम लोग लगा करके, जिससे पानी चढ़ाया जाता है, उसके पाइप को उसके पीछे में लगा करके, ठीक है, और क्या करते हैं, उसके पाइप को हम लोग एक तरफ जब कान में लगा करके सुनते हैं तो ये किस तरह से वर्क करने लगता है, it starts working as a stethoscope ना। आगे देखो कहता है 11.2 है heart beats and pulse rate. इसको यहाँ पे कहा गया है कि name of the student, students के यहाँ पे कुछ बच्चों का आपके जो दोस्त होंगे उनका आप इधर नाम लिखेंगे। वाइल रेस्टिंग, जब बच्चे आराम कर रहे होंगे तो उनका heartbeat नोट करना है और पल्स रेट काउंट करके लिख देना है यहाँ पे। आफ्टर रनिंग, और थोड़ा सा दौड़ने के बाद या कुछ एक्सरसाइज करके उसके बाद heartbeat को यहाँ पे लिखना है और पल्स रेट को यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, कंपेयर करना है। अब देखो कहता है do you hear a regular thumping sound. जब आप लोग कान में उसको लगाए थे अपने द्वारा बनाया गया तो उसमें थम्बिंग साउंड रेगुलरली आ रहा होगा। थम, थम्पिंग मतलब समझ रहे ना, थम्पिंग साउंड मतलब बार बार टप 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 की आवाज आती है। The sound is that of the heart beats, ठीक है, वो किस चीज की साउंड है, heartbeat की साउंड है, ठीक है। How many times did you heart, कहता है how many times did your heart beat in a minute, कितना बार एक मिनट में आपका हार्ट क्या करता है, बीट करता है, इसको काउंट करना है। Count again after running for four five minutes, compare your observations, record your own pulse rate and heart beat and that of your friends while resting and after running and record in table 11.2, जैसा कि हम लोग पहले ही इसके बारे में भी चर्चा कर लिए हैं। Do you find any relationship between your heart beat and pulse rate, क्या आपको अपने heartbeat में और अपने पल्स रेट में कोई रिलेशनशिप दिख रहा है? कहता है each heart beat generates one pulse, जितना बार heartbeat होगा उतना बार आपका क्या होगा, पल्स रेट भी होगा, ठीक है। In the arteries and the pulse rate per minute indicates the rate of heart beat, ठीक है। तो पर मिनट जितना कितना वो होता है, क्या होता है, पर मिनट जो आपका पल्स रेट होता है वो आपके heartbeat को भी क्या करता है, इंडिकेट करता है। तो इसको आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे। The rhythmic beating of the various chambers of the heart maintain circulation of the blood and transport of substances to the different parts of the body. अब हम लोगों के हार्ट में जितने भी चैम्बर्स उनका रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के चलते जो ब्लड फ्लो करता है, ठीक है, हाँ, किसमें, आर्टरीज में या फिर वेंस में जो ब्लड का फ्लो हो रहा है उससे क्या होता है, जो बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स हैं उनका ट्रांसपोर्ट सुनिश्चित होता है। आगे देखो क्या बताया गया है तुमको, कहता है कि बूझो Wonders if sponges and hydra also have blood. अब देखो कुछ छोटे जीव ऐसे हैं जैसे स्पंज हो गया या फिर हाइड्रा हो गया, पूछ रहा है कि क्या इसमें भी blood vessels होते हैं या फिर blood होता है, तो कहता है animals such as sponges and hydra do not possess any circulatory system. इसमें हाइड्रा और स्पंज में किसी भी तरह का circulatory system प्रेजेंट नहीं होता है। The water in which they live brings food and oxygen. वे क्या होते हैं, ज़्यादातर एक कहाँ पे रहते हैं, पानी में रहते हैं। तो जो पानी, पानी जो है इनके फूड और ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह तक कैरी करने का काम करता है। As it enters their bodies, वो जो पानी उनके बॉडी में जाता है उसी के माध्यम से फूड और ऑक्सीजन उनके बॉडी में पहुंचता है और जो वेस्ट मटेरियल्स निकलता है उसी पानी के माध्यम से वो आउट हो जाता है। The water carries away waste materials and carbon dioxide as it moves out, यहाँ तक लिखा हुआ है। Thus these animals do not need a circulatory fluid, और इसी के चलते उनको किसी तरह के circulatory फ्लूइड की कोई आवश्यकता नहीं होती है। Let us now learn about the removal of the wastes other than the carbon dioxide. अब हम लोग मनुष्य में कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा और दूसरे जितने वेस्ट मटेरियल हैं कैसे बॉडी से बाहर आते हैं उसके बारे में पढ़ने से पहले थोड़ा सा एक फिगर को आप लोग देखेंगे। जैसे मान लो हमारे पास एक फिगर है, किसका, अभी मैं बात कर रहा हूँ हाइड्रा महोदय का। किसका बात कर रहा हूँ, हाइड्रा का। तो कुछ इस तरह से बॉडी उसका मान लो कि इस तरह से होता है, ठीक है, और यहाँ से इस पे इस तरह से ऐसे निकले हुए हैं, इस तरह से ऐसे, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। चलो अब इसमें मान लो क्या होगा, इधर से पानी इंटर करेगा और इसके बॉडी में बहुत सारे चैनल्स बने रहते हैं, छोटे-छोटे चैनल्स, ठीक है। तो ये पानी इंटर करेगा, वाटर इधर जाएगा और वाटर इधर से बाहर चला जाएगा। तो जितने भी फूड मटेरियल्स वगैरह है इसके बॉडी में जाते हैं और बाहर चले जाते हैं वहां से निकल करके। यही बात हम लोगों को क्या करना था, समझना था यहाँ तक। कहता है चलो आगे Excretory system के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग क्या पढ़ते हैं, एक देखो ब्लू कलर के पट्टी में यहाँ पे कुछ बताया गया है तुम लोगों को, इस इंफॉर्मेशन को थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। देखो एक इंग्लिश फिजिसी-, फिजिशियन थे, एक क्या थे, इंग्लिश फिजिशियन थे, उनका नाम था विलियम हार्वे। ये इनका जो जन्म था 1578 एडी में हुआ था और डेथ हुआ था 1657 में। अब देखो इन्होंने क्या खोजा, विलियम हार्वे जो थे discovered the circulation of blood. ये जो सर्कुलेशन होता है blood में, इसके बारे में सबसे पहले किसने बताया, विलियम हार्वे साहब ने बताए थे। द करेंट, कहता है the current opinion in those days was that, उस समय जिस समय की ये बात चल रही है उस समय लोगों के मन में ये ऐसा धारणा था या लोग ऐसा समझते थे कि Blood oscillates in the vessels of the body. हम लोगों का जो वेसल है उसमें ब्लड क्या करते रहता है, ऑक्सीलेट करते रहता है, इस तरह से उसमें कंपन होते रहता है। For this view Harvey was ridiculous and called the circulator. और पहली बार जब विलियम हार्वे ने बताया कि जो ब्लड है वो ऑक्सीलेट नहीं करते हैं बल्कि फ्लो करते हैं, किसमें, वेसल्स में। हार्ट जो है उनको क्या करता है, पंप करता है और पूरे बॉडी में हमारे फ्लो करते हैं। तो जब इस तरह से पहली बार वो बताए तो उनके जो कलीग थे उस समय, जो और लोग जो साइंटिस्ट थे, वो उनको चिढ़ाना शुरू कर दिए। वो उनको बोलने लगे सर्कुलेटर, चूंकि वो पहली बार बोल रहे थे कि ब्लड ऑक्सीलेट नहीं करता है बल्कि सर्कुलेट करता है, इसलिए उनका नाम ही सब रख दिया सर्कुलेटर। आपके भी क्लास में या आपके आसपास कभी-कभी क्या होता है, जब इस तरह से कोई अच्छी बात कोई बोलता है पहली बार तो उसका लोग मजाक बनाते हैं। अब देखो आगे क्या होगा, हुआ। He lost most of his patient, चूंकि वे डॉक्टर थे पेशा से, इसलिए उनके पास जो पेशेंट्स आते थे उसमें से ज़्यादातर पेशेंट उनके पास आना छोड़ दिए कि पागल हो गया है इंसान, ये क्या बोल रहा है कि ब्लड ऑक्सीलेट नहीं करता है, सर्कुलेट करता है। आगे देखो, हाउएवर बिफोर ही डाइड, उनके मरने से पहले Harvey's idea about circulation was generally accepted as biological fact. उनके मरने से पहले यह बात प्रूफ हो गया था कि जो ब्लड है, ठीक है, वो ऑक्सीलेट नहीं करता है बल्कि क्या करता है, मूव करता है पूरे बॉडी में। क्लियर है यहाँ तक, सर्कुलेट करता है। चलो देखो, ओके स्टूडेंट, चलो अब हम लोग नया हेडिंग लेते हैं, Excretory system in humans. जो ह्यूमन बीइंग है अब उनके Excretory system के बारे में अब हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। कहता है कि the waste which is present in the blood has to be removed from the body. जो हम खून में जो अशुद्धियां होती हैं उसको छानने के लिए हम लोगों के बॉडी, बॉडी में बहुत उसकी आवश्यकता होती है और कुछ उसके लिए क्या होता है, सिस्टम लगा होता है, मैकेनिज्म होता है, ठीक है। जो ब्लड में जो क्या है, अशुद्धियां हैं या फिर वेस्ट मटेरियल है उनको छान सके। कहता है a mechanism to filter the blood is required, this is done by the blood capillaries in the kidney. और ये जो छानने का प्रोसेस है इसको कौन संपन्न करता है, किडनी में कुछ छोटे-छोटे ब्लड कैपिलरीज होते हैं, वही इस ब्लड में पाए जाने वाले वेस्ट मटेरियल्स को क्या करते हैं, फिल्टर करते हैं, फिल्टर करने का काम करते हैं। तो यहां से यहां तक आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे कि blood capillaries in the kidney waste material को क्या करते हैं, छानते हैं। आगे देखो, आगे बताया गया है तुम लोगों को when the blood reaches the two kidneys, हम लोगों के बॉडी में दो किडनी होते हैं, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, एब्डोमेन में, हम लोगों के पेट में, ठीक है, पेट, पेट में ना, यहाँ पे जो मतलब रिब केज के नीचे का जो हिस्सा होता है वहां पे दो किडनी होते हैं हम लोगों का। अभी मैं फिगर दिखाऊंगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो क्या होता है कि इसी किडनी में कुछ ब्लड कैपिलरीज होते हैं, वही ब्लड को छानते हैं।
It contains both useful and harmful substances. अब देखो जो blood को जिस समय छाना जाता है तो उसमें से कुछ क्या होता है, हार्मफुल और कुछ यूजफुल सब्सटेंस क्या होते हैं, फिल्टर हो जाते हैं। बाद में the useful substances are absorbed back into blood. बाद में उसको फिर से क्या किया जाता है, blood के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, जो अच्छे सब्सटेंस का भी फिल्टर हो जाता है उनको। The waste dissolve in water are removed as urine. और जो वेस्ट मटेरियल होते हैं रीएब्जॉर्प्शन के बाद बचे हुए जो चीज होते हैं उनको पानी में घोल करके क्या किया जाता है, यूरिन के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है। और ये यहाँ तक बात समझ में। कहता है from the kidneys the urine goes into the urinary bladder. और जो ये यूरिन है क्या होता है, फिल्ट्रेशन के बाद ये यूरिनरी ब्लाडर में चला जाता है थ्रू। वहां से आगे देखो जो प्रोसेस है वो क्या होता है, यूरिनरी ब्लाडर से ट्यूब लाइक यूरेटर निकलता है। It is stored in the bladder and is passed out through the urinary opening at the end of the muscular tube called the urethra. इन सारी चीजों को अभी हम लोग फिगर से समझेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्योंकि फिगर थोड़ा सा लंबा है, इसको ध्यान से देखिए। जो भी ह्यूमन बीइंग होते हैं उनके बॉडी में दो क्या होते हैं, दो किडनी होते हैं। कितने किडनी होते हैं, दो किडनी। यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा ये एक किडनी है और एक दूसरा किडनी है। चूंकि मैं जब ऐसे खड़ा होता हूँ तो मेरे लेफ्ट साइड में ये जो है तो लेफ्ट किडनी इधर है और राइट साइड वाला किडनी इधर है। दोनों किडनी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो ह्यूमन बीइंग में कितने किडनी होते हैं, दो किडनी होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अब देखो इसी किडनी में फिल्ट्रेशन होता है किसका, blood का। इसके भीतर बहुत सारे कैपिलरीज लगे होते हैं, वही blood को फिल्टर करते हैं। आफ्टर फिल्ट्रेशन क्या होता है, ये जो है दो देख रहे हैं ना, पाइप की तरह की संरचना दोनों साइड दिख रही होगी, एक और एक दो यूरेटर्स होते हैं पाइप की तरह की संरचना। इसी से क्या होता है, यूरिन ला करके कलेक्ट हो जाता है कहाँ पे, एक ब्लाडर लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग यूरिनरी ब्लाडर बोलते हैं, उसमें ला करके ये यूरिन स्टोर हो जाता है। और जब जब हम लोगों की इच्छा होती है यूरिन को पास आउट करने के लिए तो क्या होता है, ये यूरिनरी ओपनिंग होता है जिसको हम लोग यूरेथ्रा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, यूरेथ्रा के नाम से। और इसी यूरेथ्रा के माध्यम से क्या होता है, कभी-कभी समय-समय पे यूरिन रिलीज होते रहता है हम लोगों के बॉडी से बाहर। यहां तक बात समझ में आ गई। अब यही बात आप लोगों को यहाँ लैंग्वेज के फॉर्म में आपके बुक में दिखाया गया है जो मैं पढ़ रहा था, ठीक है। It is stored in the bladder and is passed out through the urinary opening at the end of a muscular tube called urethra. यहां तक मैं समझा दिया। The kidneys, ureters, bladder and urethra form the excretory system. अब देखो यहाँ पे तीन चार चीज शामिल है। पहला है किडनी, दूसरा यूरेटर्स, ब्लाडर एंड यूरेथ्रा। ये चारों चीज मिलकर के Excretory system का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो जब भी पूछा जाए आपसे कि write down the name of the parts of the excretory system, तो वहां पे आप लिख दीजिएगा किडनी, यूरेटर्स, ब्लाडर और लास्ट में क्या लिखेंगे आप, यूरेथ्रा। तो इस तरह से आप लोगों का Excretory system क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, कंप्लीट हो जाएगा। अब थोड़ा कुछ इंफॉर्मेशन दिया गया है, इस इंफॉर्मेशन को हम लोग समझ लेते हैं। An adult human being normally passes about 1 to 1 litre of urine in 24 hours. देखो 24 घंटे में एक जो यंग व्यक्ति होता है ना, वो 1 लीटर से 1.8 लीटर तक यूरिन क्या करता है, पास आउट करता है प्रत्येक दिन। द यूरिन कंसिस्ट्स ऑफ, अब जो ये यूरिन है इसमें 95% वाटर होता है। कितना, 95% इसमें बच्चे वाटर होता है, और रेस्ट 25%, 2.5% जो होता है यूरिया होता है, और 2.5% क्या होते हैं, अदर वेस्ट मटेरियल्स उसमें घुले हुए होते हैं। आगे कहता है we have all experienced that we sweat. अब देखो हम लोग क्या होता है, धूप के दिनों में तुम देखे होगे, अब यूरिन की तो बात खत्म हो गई, धूप के दिनों में हम लोगों के बॉडी से पसीना निकलता है, स्वेट, ठीक है। तो स्वेटिंग जो होती है ये हॉट समर डे में होती है, गर्मी के दिनों में होती है। कहता है कि द स्वेट, थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ ना तब बताता हूँ। The sweat contains water and salt. जो स्वेट होता है ना उसमें क्या होता है, वाटर होता है और सॉल्ट होता है। Boojho has seen that sometimes in summer white patches are formed on our clothes. Boojho बताता है कि कभी-कभी धूप के दिनों में हम लोगों के शर्ट पे या फिर पैंट के ऊपर वाइट वाइट कलर का दाग हो जाता है, पसीने का दाग होता है वो, ठीक है। और ये जो पैच है ये किस चीज़ के चलते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ जो सॉल्ट प्रेजेंट है स्वेट में उसके कारण ऐसा पैच आ रहा है। किसके कारण, salt present in the sweat. The does sweat serve any other function. अब पूछता है कि आप पसीना जो निकल रहा है इसका कोई दूसरा फंक्शन भी होता है हमारे बॉडी में, क्योंकि पहला तो ये वेस्ट मटेरियल को रिमूव कर रहा है हमारे बॉडी से बाहर, दूसरा इसका क्या फंक्शन है। We know that the water kept in an earthen pot. देखो जो अर्थन पॉट होता है ना, जो मिट्टी का बना हुआ घड़ा होता है, उससे जो पानी रिसते रहता है बाहर, उसके चलते उस मटके में रखा हुआ पानी क्या होता है, इवेपोरेशन के द्वारा ठंडा हो जाता है, ठीक है, कूल हो जाता है। ठीक इसी तरह से this is because the water evaporates from the pores of the pot which causes cooling. और ठीक इसी तरह से क्या होता है, हम लोगों के बॉडी से जो पसीना निकलता है ना, वो similarly when we sweat it helps to cool our body. हम लोगों का बॉडी क्या होता है, ठंडा हो जाता है। अब देखो यहाँ पे ब्लू कलर के पट्टी में कुछ चीजें बताई गई हैं, मैं इसको पहले समझ लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को अभी बताता हूँ डिटेल। देखो क्या है, ये पहेली है, यहाँ पे कहता है पहेली wants to know whether other animals also urinate. क्या दूसरे जानवर भी यूरिनेट करते हैं? तो हाँ, दूसरे जानवर में भी यूरिनेशन होता है। कहता है the way in which waste chemicals are removed from the body of the animals depends on the availability of water.
जो दूसरे जानवर है उनमें जो यूरिनेशन होता है या वेस्ट वेस्ट को उनके बाहर निकालने की जो प्रक्रिया है, ठीक है, वो क्या होती है, अलग-अलग जानवरों में अलग-अलग तरीके से संपन्न होती है। ओके स्टूडेंट, देखो यहाँ पे क्या बताया गया है। अब ये जो पहेली है, पहेली एक प्रश्न पूछ रही है, पहेली जानना चाहती है, पहेली wants to know whether other animals also urinate. अब देखो जो यूरिनेशन का प्रोसेस है ना दूसरे एनिमल्स में, ये किस पे निर्भर करता है। कहता है the way in which waste chemicals are removed from the body of the animals depends on the availability of water. कि किसी भी जानवर में या किसी दूसरे जीव में वाटर कितना अवेलेबल है उसके बॉडी में, इसके हिसाब से यूरिनेशन उस पर निर्भर करता है कि वो दूसरा जानवर यूरिनेट करेगा, मतलब उसमें वो अपना जो है यूरिन पास आउट करेगा बॉडी से बाहर कि नहीं करेगा। एक्वेटिक animals लाइक फिशेस, देखो जो पानी में रहने वाली जो मछलियां हैं, excrete cell waste as ammonia which directly dissolve in the water. ये मछलियां क्या करती हैं, उनके बॉडी में जो वेस्ट मटेरियल बनता है वो किस फॉर्म में, अमोनिया, अमोनिया नाम का एक केमिकल होता है, तो अमोनिया नाम के केमिकल के रूप में उत्पन्न होता है। वो डायरेक्टली क्या होता है, पानी में घुल जाता है, वाटर में डिजोल्व होकर के और पानी में चला जाता है जहां, जहां भी वो वाटर में रहते हैं। सम लैंड animals, लेकिन कुछ जमीन पे रहने वाले जानवर जैसे कि birds, lizards, snakes excrete a semi solid. तो ये क्या करते हैं, कुछ जमीन पे रहने वाले ऐसे जानवर हैं जैसे चिड़ियां, लिजार्ड्स और साथ में स्नेक्स, ये क्या करते हैं, सेमी सॉलिड मटेरियल को एक्सक्रीट करते हैं। सेमी सॉलिड करने का थोड़ा सा गीला टाइप, ठीक है। व्हाइट कलर्ड कंपाउंड, आप देखे होंगे चिड़िया का जो वीट होता है व्हाइट कलर का, उसको आप देखे होंगे, तो वो सेमी सॉलिड कंपाउंड होता है व्हाइट कलर का, ठीक है। इसमें यूरिक एसिड होता है, इसमें क्या होता है, यूरिक एसिड होता है। आप लोगों से पूछा जाता है जो फिश, मतलब पहले सबसे पहले हम लोग मछली के बारे में पढ़ें, मछली लोग क्या करता है, अमोनिया को रिलीज करता है, ये क्वेश्चन याद रखिएगा। लेकिन जो ये लैंड पे रहने वाले जो कुछ जीव हैं जैसे बर्ड्स, लिजार्ड्स, स्नेक्स, ये क्या एक्सक्रीट करते हैं, सेमी सॉलिड मटेरियल एक्सक्रीट करते हैं, जिनका नाम है यूरिक एसिड। याद रहेगा बच्चों। The major excretory product in human is urea. और जो ह्यूमन बीइंग्स हैं ये कौन सा केमिकल रिलीज करते हैं, ये यूरिया रिलीज करते हैं। तो ये तीनों में अंतर समझ में आ गया। मछली अमोनिया रिलीज करता है और जो बर्ड्स हैं, लिजार्ड्स हैं, स्नेक्स हैं, ये यूरिक एसिड रिलीज करते हैं और हम लोग यूरिया पास आउट करते हैं। अब यूरिनेशन होगा कि नहीं होगा ये किस पर निर्भर करता है कि हमारे बॉडी में वाटर की मात्रा कितनी है। यहां तक क्लियर है बच्चे? आगे देखिए, समटाइम्स अ पर्सन्स किडनी में स्टॉप वर्किंग। कभी-कभी किसी व्यक्ति के भीतर शरीर में कोई बीमारी हो जाने से उसका किडनी क्या होता है, प्रॉपर काम करना बंद कर देता है।
ड्यू टू इन्फेक्शन और इंजुरी, अगर किडनी में किसी तरह का इन्फेक्शन या इंजुरी हो गया है तो as a result of the kidney failure waste products are start accumulating in the blood. अगर किडनी क्या हो जाए, फेल कर जाएगा, तो ये जो वेस्ट मटेरियल्स हैं हमारे बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाएंगे, मतलब जमा हो जाएंगे ना। और इस एक्यूमुलेशन के चलते क्या होगा, such persons can not survive unless their blood is filtered. और वैसे लोग तब तक जि-, जिंदा नहीं रह सकते कि जब तक उनके ब्लड का क्या ना हो, फिल्ट्रेशन ना हो, चूंकि उसमें वेस्ट मटेरियल बहुत ज़्यादा आ गया तो उसको फिल्टर करना बहुत ज़रूरी है। और ये फिल्ट्रेशन कैसे होता है? ये फिल्ट्रेशन होता है आर्टिफिशियल किडनी के द्वारा। किसके द्वारा? आर्टिफिशियल किडनी के द्वारा। और ये जो प्रोसेस है फिल्ट्रेशन करने का, this process of artificially filtration is called dialysis. इसको किस नाम से हम लोग जानते हैं? डायलिसिस के नाम से जानते हैं। क्लियर है यहाँ तक प्यारे बच्चों? चलो आगे देखते हैं क्या तुम लोगों को आगे बताया गया है। आगे कहता है transport of substances in plants. अब हम लोग animals में कैसे ट्रांसपोर्ट होता है इसके बारे में समझ चुके हैं, अब plants में कैसे ट्रांसपोर्ट होता है इसके बारे में समझते हैं। कहता है in chapter 1 you learn that plants like plants take water and minerals nutrients from the soil through the roots and transport it to the leaves. आप लोग जो है पिछले अध्याय में चैप्टर 1 में आप पढ़ चुके हैं कि जो plants होते हैं वो मिनरल न्यूट्रिएंट्स और वाटर को कहाँ से, अपने रूट के माध्यम से जमीन से लेते हैं और ऊपर लीव्स तक ले जाते हैं। The leaves prepare food for the plant, और जो पत्तियां होती हैं पेड़ की वो plants के लिए भोजन का निर्माण करती हैं, इसलिए तो उसको क्या बोला जाता है, food factory of the plant के नाम से भी जाना जाता है। Using water and carbon dioxide during photosynthesis. और पत्ती कैसे भोजन का निर्माण करती है? वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्या करती है, फोटोसिंथेसिस के माध्यम से अपना भोजन प्रिपेयर करती है। You also learn in chapter 10 that food is the source of energy and every cell of an organisms get energy by the breakdown of glucose. आप लोग पढ़ चुके हैं चैप्टर 10 में कि यही जो फूड है जो फोटोसिंथेसिस के दौरान बन रहा है वो सेल में क्या होता है, ड्यूरिंग रिस्पिरेशन टूटता है और उससे एनर्जी निकलता है। क्लियर है यहाँ तक मेरे प्यारे बच्चों? ठीक है। The cell use this energy to carry out vital activities of life. और सेल जो है फिर इसी एनर्जी का उपयोग करके अलग-अलग तरह के फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। Therefore food must be made available to every cell of an organism. इसी के चलते जितने भी सेल हैं उनको हमेशा भोजन की आवश्यकता पड़ती है, फूड की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए तो हम लोग प्रत्येक दिन फूड कंज्यूम करते हैं, या कोई भी जीव प्रत्येक दिन फूड को कंज्यूम करता है, खाता है।
Have you ever wondered how water and nutrients absorbed by the root are transported to the leaves? कभी आप लोगों के मन में ऐसा विचार आया है कि जो पेड़ के नीचे रूट से जो वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब किया जा रहा है उसको इतने ऊंचे प्लांट में लीव्स तक कैसे पहुंचाया जाता है? क्या आप लोगों के भी दिमाग में प्रश्न आया है? How is the food prepared by the leaves carried to the parts which can not make food? और एक दूसरा प्रश्न यह भी है कि जो पत्तियों में भोजन बन गया है उसको जो प्लांट है, इतना बड़ा प्लांट होता है, बरगद का पेड़ देखे वो बैंयन ट्री कितना बड़ा होता है, तो उसके अलग अलग पार्ट्स तक ये भोजन कैसे पहुंचाए जाते हैं, या फिर दूसरे प्लांट्स में, टाइनी प्लांट्स में भी ये भोजन एक जगह से दूसरे जगह कैसे पहुंचाए जाते हैं। तो ये दो प्रश्न है और इसका आंसर अभी हम लोगों को कहाँ पे मिलेगा, transport of water and minerals heading के अंतर्गत अभी जब हम लोग पढ़ेंगे तो इन दोनों प्रश्नों का उत्तर अभी आपको मिलेगा। Plants absorb water and minerals by the roots. ये तो बात आप लोगों को पता है कि plants वाटर और मिनरल्स अपने रूट के द्वारा, अपने जड़ के द्वारा जमीन से क्या करते हैं, चूसते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, संश्लेषित करते हैं। चलो देखो, कहता है the roots have root hairs. अब जो रूट है ना, रूट के पास क्या होता है, रूट हेयर्स होते हैं ना, छोटे छोटे हेयर लाइक प्रोजेक्शन होता है रूट के पास, उसको हम लोग रूट हेयर के नाम से जानते हैं। देखो ये रूट का इंटरनल स्ट्रक्चर यहाँ पे बना हुआ है, इसमें देख सकते हैं यहाँ पे एक आउटग्रोथ आपको दिख रहा होगा, इस आउटग्रोथ को हम लोग रूट हेयर्स के नाम से जानते हैं। यहाँ पे क्या बताया गया है, एक फोटो है, ये चूंकि बड़ा सा फोटो है, यहाँ पे देखो ये छोटे छोटे जो दिख रहे हैं ना स्ट्रक्चर, ये थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ, अब दिख रहा है आप लोगों को, इसको हम लोग जाइलम वेसल्स के नाम से जानते हैं। अब देखो यहाँ पे एक फिगर बना हुआ है प्लांट का, यहाँ पे transport of the water and minerals in a section of the root and tree. यहाँ पे देखो रूट क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब करके वाटर और मिनरल्स को अलग अलग पार्ट्स में प्लांट का पहुंचा रहा है। तो यहाँ तक ये सारा बात क्या किया गया है, बताया गया है। अब आगे देखो बताया गया है कि the root hair increase the surface area of the root for the absorption of water and mineral nutrients dissolve in water. ये जो रूट हेयर्स होते हैं ना, ये सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं जहां तक तो उनको वाटर और मिनरल के कॉन्टेक्ट में होते हैं। अब sir can you guess how water moves from the root to the leaves? क्या आप लोग गेस कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि रूट से ऊपर जो है लीफ तक कैसे वाटर पहुंचता है? What kind of transport system is present in the plant, और प्लांट में किस तरह का ट्रांसपोर्ट सिस्टम प्रेजेंट होता है, अभी हम लोग इसके बारे में भी नीचे देखेंगे। Boojho thinks that plants may have pipes to transport water to the entire plant like we have in our homes for the supply of the water. ये जो बूझो है ना, ये समझ रहा है कि हम लोगों के घरों में जिस तरह से टैप लगा होता है ना, और वो किससे कनेक्टेड होता है, छोटे पाइप से कनेक्टेड होता है, ठीक प्लांट्स में भी इसी तरह के पाइप लगे होते हैं जिससे ज़मीन से पानी पूरे बॉडी में पहुंचते रहता है। होता क्या है, अब हम लोग नीचे थोड़ा सा इसको देखेंगे कि आखिर सच में यहाँ पे हो क्या रहा है। कहता है वेल बूझो इज राइट. ये जो बूझो सोच रहा है ना, बिल्कुल ऐसा ही है Plants have pipe like vessels to transport water and nutrients from the soil. जो plants होते हैं ना, उसमें पाइप की तरह के वेसल लगे होते हैं, वही क्या करते हैं, वाटर को और मिनरल को, न्यूट्रिएंट्स को सॉइल से ऊपर क्या टिप तक पहुंचाने में मदद करते हैं। The vessels are made of special cells, और ये जो वेसल्स होते हैं ये खास प्रकार के सेल से बने होते हैं, फॉर्मिंग द वास्कुलर टिश्यू, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, वास्कुलर टिश्यू के नाम से जानते हैं। जो वास्कुलर टिश्यू होता है ना, हालांकि अभी तुम लोग नीचे के क्लास में हो, तुम लोगों को पढ़ना नहीं है, लेकिन ये वास्कुलर टिश्यू में मेन मुख्य रूप से जाइलम और फ्लोएम के मिलने से ये वास्कुलर टिश्यू बनता है। अब एक टिश्यू क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। और tissue is a group of cells. जो टिश्यू है ये ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, मतलब बहुत सारे सेल जब एक जगह जमा हो जाते हैं और साथ में मिलकर के किसी कार्य को करने लगते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टिश्यूज बोलते हैं। उस स्पेशल संरचना का नाम टिश्यू हो जाता है। That perform specialised functions in an organism. यहां तक आप लोगों को टिश्यू का डिफिनेशन समझाया गया है। The vascular tissue for the transport of the water and nutrients in the plants is called xylem. अब देखो जो प्लांट है उसमें जो वास्कुलर टिश्यू जो वाटर को और न्यूट्रिएंट्स को एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रांसपोर्ट करने में मदद करता है उसका नाम है जाइलम। मैंने बोला ना कि वास्कुलर टिश्यू दो तरह के सेल से मिलकर बना रहता है, पहले का नाम है जाइलम और दूसरे को हम लोग क्या कहते हैं, फ्लोएम के नाम से जानते हैं। चलो आगे देखो, तो जाइलम क्या करता है, जाइलम वाटर और मिनरल को जड़ से लेकर के ऊपर तक पहुंचाता है, लीफ तक। और फ्लोएम का क्या काम है, जो लीफ में फोटोसिंथेसिस के बाद जो फूड मटेरियल्स बनते हैं उनको बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स पे पहुंचाने का काम फ्लोएम करता है। The xylem forms the continuous network of channels that connect root to the leaves through the stem and branches and thus transport water to the entire plant. देखो जिस तरह से हम लोगों के घर में पाइप का चारों तरफ जाल बिछा हुआ रहता है ना, जो जाइलम है उसका जड़ से लेकर के ऊपर टिप तक, मतलब प्लांट के सबसे ऊपर वाले भाग तक, ये कंटिन्यूअस चैनल का निर्माण करता है और प्लांट के चारों तरफ इसी चैनल जो जाइलम है उसका चैनल बना रहता है और इसी के माध्यम से वाटर और मिनरल्स जो हैं जड़ से क्या होते हैं, प्लांट के अलग-अलग भाग तक पहुंच जाते हैं। कहता है पहेली says her mother puts lady finger and other vegetables in water if they are somewhat dry. We want to know how water enters into xylem. अब ये जो पहेली है ये जानना चाहती है कि उसकी दादी जो है वो क्या करती है कि जब उसका भिंडी का पौधा उनका सूखने लगता है तो उसमें पानी देती है, तो ये जो पानी है ये कैसे जाइलम तक पहुंचता है उसके बारे में जानना चाहती है। कहता है you know that leaves synthesize food. आप लोगों को पता है कि जो भोजन बनता है किसी भी प्लांट का वो कहाँ पे बनता है, लीव्स में बनता है। With the help of photosynthesis the food has to be transported to all parts of the plant. This is done by the vascular tissue called the phloem. जैसा कि मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूं कि जो भोजन बनता है कहां पे, plants में, वो एक दूसरे तरह के टिश्यू के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जाता है, मतलब लीव्स से बॉडी पार्ट में पहुंचाया जाता है। उस वास्कुलर टिश्यू, टिश्यू का क्या नाम है, उस वास्कुलर टिश्यू का नाम है phloem. Thus xylem and phloem transport substances in plants. तो जो जाइलम और फ्लोएम है यही क्या करता है, सब्सटेंस को पूरे प्लांट में एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने का काम करता है। यहां तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे बच्चों। अब हम लोग जा रहे हैं एक्टिविटी 11.3 पढ़ने। We would require a glass tumbler, water, red ink, a tender herb. मतलब देखो यहाँ जो एक्सपेरिमेंट है इसमें हम लोगों को दो तीन चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। एक ग्लास टम्बलर की ज़रूरत है और रेड इंक की, लाल रंग के इंक की ज़रूरत है और एक छोटे से प्लांट की ज़रूरत है, हर्बासियस प्लांट की। कहता है and a blade for this activity, और एक हम लोग क्या रखेंगे, ब्लेड रखेंगे ताकि हम लोग प्लांट को काट सकें। कहता है pour water to fill one third of the tumbler. देखो इसमें कुछ नहीं करना है, बहुत आसान सा एक्सपेरिमेंट है। एक आप लोगों को क्या करना है, टम्बलर ले लेना है, मतलब कोई भी ग्लास वगैरह ले लेना है, छोटा सा बर्तन। इसमें क्या करेंगे आप लोग, ऐसे करके इसमें कोई भी प्लांट को ऐसे लगा देंगे। क्लियर है यहाँ तक मेरे प्यारे बच्चों? अब हम लोग क्या करेंगे, इस प्लांट को यहाँ से इस तरह से काट देंगे। हम लोग क्या करेंगे, काट देंगे प्लांट को, ठीक है, ताकि ये कितने भाग में, दो भाग में ये बढ़ जाए प्लांट ना। और काटने के बाद इधर वाले भाग को हटा देंगे हम लोग, अलग कर देंगे। और इसमें हम लोग क्या घोलेंगे, रेड कलर का इंक घोल देंगे पानी में। तो देखोगे कि धीरे धीरे ये इंक इधर से चढ़ करके और यहाँ तक पहुंचता है और ऊपर का जो एरिया है यहाँ वाला किस कलर का दिखने लगता है, रेड कलर का दिखना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ तक समझ में आ रहा है आप लोगों को। अब वो ऑब्जर्व करोगे जब, does any part of the herb appear red? Yes, जो ऊपर वाला पार्ट है रेड कलर का दिखने लगा। How do you think the colour reaches there? अब कैसे वहां तक वो पानी पहुंच गया? तो वही with the help of xylem you can cut the stem across and look for the red colour inside the stem. तो उसके भीतर भी रेड कलर दिखेगा अलग अलग जगह पे। From this activity we see that water moves up the stem. In other words stem conduct water. तो आप लोगों को पता होगा कि स्टेम के भीतर क्या होता है, वाटर धीरे धीरे चल के एक जगह से दूसरे जगह तक जाता है। Just like the red ink, minerals dissolve in water also move up to the stem. Stem. जिस तरह से ये रेड इंक पानी में घुल करके एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंच गया, उसी तरह से मिनरल्स जो है वाटर में घुल करके एक जगह से दूसरे जगह तक चले जाते हैं। Water and minerals go to leaves and other plant parts through narrow tubes xylem inside the stem. यहां तक समझ में आ रहा है। कहता है कि ये जो वाटर एंड मिनरल्स हैं ये आपस में घुल करके एक साथ हो करके और प्लांट के अलग अलग पार्ट्स तक पहुंच जाते हैं। इस बात के बारे में मैं बहुत बार बता चुका हूं। Boojho wants to know why plants absorb a large quantity of water from the soil then give it off by transportation. अब बूझो जानना चाहता है कि एक प्लांट जो होता है इतना ज़्यादा पानी को क्या करता है, सोखता क्यों है, चूसता क्यों है भाई? तो इसका आंसर अब इधर छुपा हुआ है। देखिए transpiration, मैं इसके बारे में पहले भी बताया हूं, वो आप वीडियो जाकर के पीछे देख सकते हैं, दूसरे चैप्टर में भी इसके बारे में पढ़ना है। आगे यहाँ पे समझते हैं यहाँ पे क्या transpiration के बारे में बताया गया है। In class 6 you learn that plants release a lot of water by the process of transpiration. जो प्लांट होते हैं transpiration के प्रोसेस के द्वारा बहुत सारे वाटर को क्या करते हैं, बाहर एटमॉस्फेयर में रिलीज करते रहते हैं। Plants absorb mineral nutrients and water from the soil, ये बात आप जानते हैं। Not all the water absorbed is utilized by the plant. जितने वाटर को प्लांट एब्जॉर्ब करता है उन सारे वाटर का उपयोग प्लांट नहीं करता है, बल्कि उसमें से कुछ वाटर को क्या करता है, वाटर वेपर के रूप में वो इन्वायरमेंट में रिलीज करते रहता है। The water evaporates through the stomata. अब स्टोमेटा कहाँ पे प्रेजेंट होता है? ये जो वाटर एब्जॉर्ब करता है प्लांट, तो जो प्लांट का लीफ होता है इस पे छोटे-छोटे पोर्स बने होते हैं, जिनको हम लोग किस नाम से जानते हैं, जिनको हम लोग स्टोमेटा के नाम से जानते हैं। ये जो छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, ये दिख रहा है ना, दिस इज कॉल्ड स्टोमेटा, इसको हम लोग स्टोमेटा के नाम से जानते हैं। और ये जो स्टोमेटा है, इसी स्टोमेटा के माध्यम से क्या होता है, वाटर जो है रिलीज होते रहता है एटमॉस्फेयर में। On the surface of the leaves by the process of transpiration. और ये जो वाटर का इन्वायरमेंट में रिलीज होने की घटना, इवेपोरेट होने की घटना है, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, दैट इज कॉल्ड transpiration. उसको हम लोग transpiration के नाम से जानते हैं। The evaporation of water from leaves generate a suction pull. अब देखो, जैसे ये जो इवेपोरेट होगा वाटर, तो ये जमीन से क्या होगा, पानी को चूसने का काम करता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रो लेकर के और जब उससे ऐसे चूसते हैं ना ऊपर की ओर पानी को, तो जैसे पेप्सी वगैरह पीते होंगे, या फिर आप कभी-कभी क्या कर, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं या फ्रूटी पीते हैं, तो उसमें चूसते हैं तो पानी, पानी या फिर मिनरल या फिर उसमें जो भी चीज़ घुला हुआ है पानी के साथ हमारे मुंह में आ जाता है, या फिर कोल्ड ड्रिंक्स हो गया या फ्रूटी हो गया, उसको हम लोग अच्छे से पी पाते हैं। तो इस तरह से ही जैसे यहाँ पे आप पानी को क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, ठीक इसी तरह से प्लांट भी क्या करता है, transpiration का जो सक्शन प्रेशर होता है उसके चलते उसके सॉइल में जो वाटर रहता है वो धीरे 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 क्या हो जाता है, ऊपर पहुंच जाता है। Which can pull water to great height in the tall trees. Transpiration also cools the plant. और transpiration एक और काम करता है, वो जो प्लांट है उसको ठंडा करने का भी काम करता है। तो इस तरह से हम लोगों का जो ये चैप्टर है मेरे प्यारे बच्चों, ये क्या हो गया, खत्म हो गया। अब नेक्स्ट चैप्टर में मैं आप लोगों से मिलूंगा। आप लोग लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे मेरे प्यारे बच्चों। Thank you.